इसे जगों पर शिव पार्वती की शादी होगा है हेलो प्रेंट आज की वीडियो पर मैं जहा रही हूँ त्री यूगी नारायन और अभी मैं हूँ त्री यूगी नारायन के रास्ते में ये नीचे रहा सोन प्रियाग दोस्तों किया आप एक ऐसी जगों के बारे में जानते हैं जहाँ पर भगवान शिप का और माता पार्वती का विवा हुआ था एक ऐसी जगों जो कि सोन प्रियाक से 11 या 13 किलोमिटर की दूरी पर होगी बट उतनी सी दूरी में ही आप एक ऐसी जगों पर पहुंच जाते हैं जहाँ पर एक अखंड धूनी जलती रहती है और वो धूनी लगभग त्रेता युक से जलती भी आ रही है तो चलिए फ्रेंड्स आज की विडियो स्टार्ट करते हैं एक नए सफर से अब ही हम पहुचे है रुद्रप्रयाग यानि कि यह सामने रहा रहा रुद्रप्रयाग यानि कि यह सामने रहा रुद्रप्रयाग और इसी बहाने में आपको दिख्याने वाली रुद्रप्रयाग का संगम जो कि है अलगनंदा और मन्दा की नी का संगम से अलगनंदा जो किता साफ सुत्र अभी हुए इसना crystal clear पानी है मंदाकनी का और अलगनंदा का पानी आप दे सकते हैं बिल्कुल gray color का पानी है और यह बिल्कुल प्रियाक सारे के सारे एक ही same pattern में बने हुए होता है वहाँ पे जो किनारे पे जो स्थल बनाए होता है same pattern में होता है यह सामने रहा है रुद्र प्रियाक पूरा शहर आप इच्छे देखो आई लव रुद्र प्रियाक लिखा हुआ है वहाँ जाकर कि आप पोटो शूट करा सकते हैं अभी हमें केदाना तली रोट में हाई बहुत चाम लगा हुआ है हाँ पर अभी मैं हूँ अगर्स मुनी में और यहां से मैं आपको मंदाकिनी रिवर का जो व्यू दिखा होगी वो आपने कहीं ही देखा होगा रूदर प्रयाक से लगभग 1.5 घंटे का रास्ता तै करने के बाद अभी हम पहुँचे हैं गुप्तकाशी और गुप्तकाशी से केदारनाथ है 47 किलोमेटर जो की आप देख सकते हैं और इतना रूदर प्रयाक से गुप्तकाशी भी रहा होगा अब आगे चलते हैं हमको केदारनाथ वाली रूट जो है दोस्तों बहुत जादा खराब है मतलब मैं आपको बदा भी नहीं सकती वो रास्ता इतना खराब रास्ता हो चुका है क्योंकि वहाँ पे कुछ लॉक्डाउन के बाद से ही इतना जादा टूरिस्ट वहाँ पे और तो रास्ते में रुक रुक के चाहे पीना भी बनता है तो ऐसे ही रुकते रुकाते चाहे की चुस्कियों के साथ मौसम के नजारे देखते वे हम पहुंच चुके हैं सोन प्रयाब इस एरिया में ट्राफिक तो बहुत ज्यादा नहीं है बड़ इस कार ने बहुत तिरसम लोग को ब्लॉक करके रखावा है क्योंकि ये पूरा का पूरा वन वे है और बहुत आगे तक ये रोड ऐसी ही है वन वे रोड ये है का इस रियोगी नरायन की रोड और यहां से आपको नीचे सोन प्रेहक का पार्किंग वाला इरिया दिखाती हूं और यह देखो आप कुछ पर्सेंट पार्किंग वाला इरिया देख रहा है और बड़ा गाड़िया की छोटी-छोटी से दिख रही है वो बगल मंदाकी नहीं बहरी है और ये सामने पहार और उधर को उधर सा आरायन के पास में आपको यहां पर एक हैली पैड भी मिलेगा गाइस में पहुंच चुके हैं त्री यूगी नारायन गाउं में और आपने केदारनात मुवी तो देखी होगी ना तो केदारनात मुवी में जो सुशान सिंग राजपूत का जो गाउं दिखाया हुआ था यही किते प्यारे प्यारे फूल लगे हुए है कुछ तो कहना चाहरे वाब उतसे फाइनली गाइस त्री यूगी नारायन टैंपल में हम पहुंच गए हैं हमने मंदिर से प्रसाद ले लिया है और अब मंदिर की तरफ को जाते हैं और यहां की जो बेसिक यहां की जो बोली है व मैरिज डेस्टिनेशन पॉइंट हो गया है आजकल सभी लोग अपनी शादी को साथ जन्मों तक पक्का रखने के लिए यहां पर आके शादी करते हैं और मानिता भी है क्योंग यहां पर शिवपारवती की शादी हुई थी अब स्रीयोक का नाम त्रीयोगी नारायन की है यह मैं आपको बताती हूँ यह मंदर जो है वैसे बेसिकली भगवान नारायन को समर पित हैं यहां पर भगवान नारायन ने वामन अफ्तार लिया था और वामन रूप में ही उन्होंने राजा बली से तीन लोग दान में जब शिवर पारवती का यहां पर विवा हुआ था तो पारवती के पिताय राजा हिमाले ने भगवान नारायन को साक्षी मानकर यहां पर अपनी पुत्री का कन्यादान किया था इसलिए जगह इतनी ज्यादा फेमस है अब यहां पर दूर-दूर से लोग आते हैं अपनी शा दोसतो थ्रीयोगी नारायन में कुंडों का बहुत मेहत्व है यहाँ पर Tin on उसके बाद आता है विश्णुकुंद विश्णुकुंद में आच्मन वगेरा किया जाता है उसके बाद फूर्थ नमबर पे जो कुंद है वो है सरस्वति कुंद सरस्वति कुंद में पित्रों का तरपन वगेरा किया जाता है इसके बाद है नारत कुंड जहाँ पर पिंडदान दिया जाता है दो कुंड और है सूरे कुंड और अमरत कुंड जो है मंदिर के भीतर गर्ब ग्रह में है जहाँ पर अमरत कुंड में स्नान कराय जाता है भगवान को और सूरे कुंड के जल से भगवान का भोजन तेयार किया जाता है मंदिर का टूर हो गया अब बाहर की शॉपिंग करते हैं अब मैं करूंगी शॉपिंग मुझे पसंद आती है कुछ चीज़े वो मैं लेती हूं उसके बाद हमको जल्दी से जाना भी था अब अब अजय है अब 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 आए एक ही लिए कोई सब्सक्राइब ड़ा रही है यह था मेरा त्रियोगी नारायन का वीडियो आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक कर देजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर देजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इस वीडियो को शेर कीजिए